हेलो दोस्तों, मैं Indresh अपने YouTube channel Indresh GS classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज हम लोग जो है Hindi का प्रैक्टिस सेट देखेंगे। प्रैक्टिस सेट नंबर हमारा कौन सा, 15 क्रम का, ठीक है। तो आइए चलिए स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन, ठीक है। जो लोग चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को शेयर कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए आज का पहला क्वेश्चन आप बताएंगे, क्वेश्चन नंबर 91, जो हमारे किससे, Pedagogy से। तो भाषा अर्जन में बच्चे क्या, बच्चे भाषा को क्या करते हैं, भाषा अर्जन, ठीक है। भाषा अर्जन जो होता है इसमें कौन सी भाषा आती है, इसमें मातृभाषा आती है। हमारी कौन सी आती है, मातृभाषा, ठीक है। आप इस चीज़ को आप लोग याद रखेंगे। यह जो अनुकरण के माध्यम से भी सीखी जाती है, ठीक है, अनुकरण के माध्यम से, ठीक। यह मातृभाषा होती है, अनुकरण के माध्यम से होती है, ठीक है, और सहज होती है। सीखने में क्या होती है, बहुत सहज होती है और स्वाभाविक होती है, ठीक है, सहज और स्वाभाविक होती है। तो सहज और स्वाभाविक रूप से सीखते हैं, बिल्कुल सही बात। ये पार्ट हमारा क्या है, राइट है। अभ्यास और तंत्र के माध्यम से बिल्कुल गलत बात है, ठीक है। स्वाभाविक और प्रयासपूर्ण तरीके से सीखी जाती है, तो हमारी कौन भाषा अधिगम होती है, स्वाभाविक और प्रयासपूर्ण तरीके से। सहजता और अभ्यास के माध्यम से ये भी गलत है, ठीक है। तो हमारा ये पार्ट क्या हो जाएगा, सबसे सटीक आंसर होगा, ठीक है। मेरे ख्याल से आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। भाषा अर्जन और भाषा अधिगम से एक क्वेश्चन आपका जो है Hindi में भी रहेगा और एक क्वेश्चन ऐसा ही सेम टू सेम हमारा जो है संस्कृत में रहेगा। इसलिए भाषा अधिगम वाला चैप्टर को आप अच्छे से क्लियर करके जाइएगा, ठीक है। चलिए आइए चलते हैं नेक्स्ट अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन आप लोग बताएंगे 92। 92 क्या कह रहा है कि जो बच्चे, बच्चे विशेष रूप से पढ़ने में कठिनाई महसूस करते हैं वे क्या होते हैं, जिनको पठन कार्य में क्या होती है, पठन में जिनको पढ़ने में दिक्कत होती है उसको कहते हैं डिस, क्या कहते हैं, डिसलेक्सिया बोलते हैं। क्या, जिनको पढ़ने में दिक्कत होती है, जो जैसे स लिखा है स, तो इसको क्या पढ़ते हैं, वाज पढ़ते हैं, ठीक है, वाज पढ़ते हैं, ठीक है। क्या पढ़ते हैं, वाज पढ़ता है। एज लिखा है, एज है तो एस कर देते हैं, ठीक है, स कर देते हैं। तो ऐसे क्वेश्चन में जिनको पढ़ने में दिक्कत होती है उस दिक्कत को हम लोग उस उसको क्या बोलते हैं, डिसलेक्सिया बोलते हैं, ठीक है। डिसलेक्सिया से क्या बच्चा ग्रस्त होता है, ठीक है। किसे, डिसलेक्सिया ग्रस्त बच्चे को पढ़ने में क्या कठिनाई महसूस होती है। और डिसग्राफिया, डिसग्राफिया से बच्चे को लेखन में प्रॉब्लम होती है, लिखने में प्रॉब्लम होती है। और डिसकैलकुलिया से जो है बच्चे को जो कैलकुलेशन में क्या होती है, प्रॉब्लम होती है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर आप 93 बताएंगे। 93 हमारा क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर 93 कह रहा है कि Hindi, Hindi भाषा शिक्षक के रूप में आप किसे सबसे अधिक महत्वपूर्ण मानते हैं, मतलब Hindi भाषा शिक्षक के रूप में आप किसको महत्वपूर्ण मानते हैं। देखिए ऑप्शन दिया हमारा ए पार्ट, बच्चों के लेखन क्षमता का विकास, आप उनके लेखन क्षमता में विकास करेंगे ये महत्वपूर्ण है, या फिर जो है बच्चे अगला क्या है, बच्चों को विभिन्न संदर्भों में भाषा का प्रयोग सिखाना सबसे महत्वपूर्ण। बच्चे को हर एक संदर्भ में उसको जो है भाषा के प्रयोग को अधिक क्या करना, सिखाना, यही हमारा सबसे महत्वपूर्ण होता है। तो बी पार्ट हमारा क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। ए पार्ट गलत होगा। मौखिक अभिव्यक्ति की क्षमता ये भी सही है, लेकिन उतना नहीं सही है जितना हमारा सी पार्ट है, बी पार्ट है, ठीक है। बच्चों को व्याकरण के नियम सिखाना है सही, लेकिन जो सबसे अधिक महत्वपूर्ण हमारा है वो हमारा बी पार्ट है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर आप लोग बताएंगे 94। 94 क्या कह रहा है कि 94 कह रहा है कि Hindi भाषा की बारीकियों को सही रूप से, सही रूप में समझने के लिए क्षमता का विकास करने के लिए आप क्या करेंगे, ठीक है। मतलब Hindi की जो एक एक बारीकी को हमको समझने के लिए जो है हमें किस चीज़ को सबसे ज़्यादा क्या करना चाहिए, विकास करना चाहिए बच्चे का। तो ये जो है जो है Hindi भाषा के विभिन्न प्रयोगों से युक्त सामग्री उपलब्ध कराना चाहिए, सही है, लेकिन उतना सटीक नहीं है, ठीक है। संस्कृत, संस्कृत निष्ठ Hindi भाषा में युक्त सामग्री का उपलब्ध कराना, Hindi भाषा के जो प्राचीनतम प्रयोगों से युक्त सामग्री क्या करना, उपलब्ध कराना, ये हमारा क्या है, सबसे सटीक आंसर है, ठीक है। तो सी पार्ट हमारा क्या हो जाएगा, सबसे राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। मेरे ख्याल से आपको क्वेश्चन, सॉरी एक मिनट, हम लोग क्वेश्चन नंबर 94 देख रहे हैं ना, तो इसका ए पार्ट हो गया, Hindi भाषा के विभिन्न प्रयोगों से युक्त सामग्री क्या करना, विभिन्न प्रयोग किसी में भी प्रयोगों कर रहा, जितने भी उसके जो है सामग्री उसको उपलब्ध कराना जो है सबसे सही रूप से क्या है, समझने की क्षमता का विकास करने का महत्वपूर्ण तरीका है, ठीक है। आइए चलते हैं नेक्स्ट अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन आप बताएंगे 95, 95 बता दीजिए। 95 क्या कह रहा है, 95 कह रहा है कि सातवीं, एक सातवीं कक्षा में पढ़ने वाली रूबी कक्षा में सबसे पहले जो कार्य समाप्त कर लेती है। तो Hindi भाषा शिक्षक के रूप में आप क्या करेंगे, वह किसी भी कार्य, रूबी है जो किसी भी काम को क्या करती है बहुत तेजी से, तो रूबी को दूसरे बच्चों के कार्य की जांच का एकमात्र क्या है, आप कैसे उसके माध्यम से दूसरे बच्चों का जो है एकमात्र अधिकारी, अधिकारी बताएंगे, ये कोई तरीका तो है नहीं, ठीक है। ये वाला पार्ट हमारा क्या होगा, गलत है, ठीक है। रूबी की तुलना, कहीं भी तुलना अगर करने की बात आएगी वो ऑप्शन हमारा तुरंत क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा और तुरंत गलत होगा। रूबी, रूबी को जो है उसकी पसंद का कार्य करने के लिए कहेंगे, ठीक है, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। रूबी को उसके जो पसंद का कार्य है उसको कहने, करने के लिए क्या कहेंगे, करेंगे, ठीक है। तो हमारा क्या आ जाएगा, सी पार्ट हमारा क्या आ जाएगा, राइट आ जाएगा, क्योंकि जो उसका खाली समय बच रहा है वह उन कार्यों में जो उसका पसंद का है उस कार्य को क्या कर सके, कर सके, ठीक है। नेक्स्ट बताएंगे 96, क्वेश्चन नंबर 96 का रहा है बच्चे जो प्राथमिक स्तर पर भाषा सीखने को प्रभावित करता है। बच्चे जो है जो प्राथमिक स्तर प्राइमरी लेवल पर जो भाषा सीखने को सबसे ज़्यादा क्या प्रभावित करता है, बच्चों द्वारा किया जाने वाला सुलेख सबसे ज़्यादा प्रभावित करता है, या शिक्षक का भाषा शिक्षण संबंधी रवैया, तो सबसे ज़्यादा जो प्रभावित करता है शिक्षक का जो भाषण संबंधी जो रवैया होता है वो सबसे ज़्यादा जो है उच्च सॉरी उच्च प्राथमिक स्तर पर जो है सीखने में जो है सबसे ज़्यादा क्या करता है, प्रभावित करता है। शिक्षक द्वारा ली गई गलतियां गलत बात है, गृह कार्य से भी नहीं होता है और सुलेख से भी। सबसे ज़्यादा शिक्षक की भाषा शिक्षण संबंधी रवैया कैसा है वो जो है प्रा-, उच्च प्राथमिक स्तर पर क्या करता है, प्रभावित करता है। ठीक है, नेक्स्ट बताएंगे क्वेश्चन नंबर 97, एक उच्च प्राथमिक स्तर पर 97 क्या करा है, एक उच्च प्राथमिक स्तर पर Hindi भाषा शिक्षण के लिए क्या अपेक्षित नहीं है? स्व अध्यायशीलता का विकास, मतलब अपने से, स्व मतलब क्या होता है, अपने से किसी चीज़ का क्या करना, अध्याय का, अध्यायशीलता का क्या करना, विकास करना। ठीक है, तो ये तो है, ठीक है, 97 में है, बिल्कुल राइट है। ठीक है, क्योंकि हमसे निगेटिव पूछा है, नहीं पूछा है तो नहीं का वाला आंसर हमको देना, तो ये सही है। सुनकर शब्दशः दोहराना क्षमता का विकास, कहीं भी अगर रिपीटिशन या दोहराने की बात करेगा तो हमारा क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। और हमसे ये निगेटिव है तो निगेटिव का आंसर हमेशा क्या आता है, निगेटिव आता है। ठीक है, तो हमारा बी पार्ट क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। भाषा प्रयोग की क्षमता का विकास करना बिल्कुल सही बात, चिंतनशीलता का विकास करना ये भी सही, लेकिन शब्दों को सुन करके दोहराना क्षमता का विकास नहीं है। उच्च प्राथमिक स्तर पर Hindi भाषा शिक्षण के लिए यह क्या है, यह विकास नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट बताएंगे क्वेश्चन नंबर 98, जो उच्च प्राथमिक स्तर पर Hindi भाषा शिक्षण में सर्वोपरि महत्वपूर्ण सामग्री क्या है? मतलब उच्च पर, प्राथमिक पर नहीं पूछ रहा, उच्च पर पूछ रहा। तो अभ्यास पत्रक, पाठ्य पुस्तक, अभ्यास पुस्तिका या बाल साहित्य। तो सबसे सटीक आंसर हमारा क्या आ जाएगा, बाल साहित्य हमारा क्या आ जाएगा, राइट आंसर। जो उच्च प्राथमिक स्तर पर Hindi भाषा शिक्षण में सर्वोपरि महत्वपूर्ण सामग्री हमारी क्या होती है, बाल साहित्य होती है। क्योंकि बाल साहित्य में जो वर्णित कहानियाँ और कविता होती हैं उनके माध्यम से अध्ययन में भाषा प्रयोग में मजबूती, मजबूती आती है, मजबूती, ठीक है, मजबूत होता है बच्चा भाषा के अधिगम में। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन आप 99 बताएंगे। 99 क्या कह रहा है कि जो उच्च प्राथमिक स्तर पर जो बहुभाषिक कक्षा में बच्चों की भाषा भाषाएं क्या होती हैं, एक संसाधन के रूप में होती हैं, क्या होती हैं, एक कठिन समस्या है, एक पहेली है, एक जटिल चुनौती है। तो उसको हमें इस, हमेशा उसको संसाधन के रूप में लेना चाहिए। जैसे उच्च प्राथमिक स्तर पर बहुभाषिक कक्षा में बच्चों की भाषा को हमेशा क्या एक संसाधन के रूप में लेना चाहिए। ठीक है, भाषा को किसमें, एक संसाधन के रूप में। तो ये पार्ट हमारा क्या जाएगा, राइट आ जाएगा। ठीक, आगे बताइए क्वेश्चन नंबर 100, एक उच्च प्राथमिक स्तर पर Hindi भाषा की समावेशी कक्षा का स्वरूप निर्धारित करने में सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्या है? मतलब उच्च प्राथमिक स्तर पर Hindi भाषा के समावेशी, समावेशी का, समावेशी कक्षा का मतलब क्या होता है कि जहाँ सभी प्रकार के बच्चे हो, चाहे विकलांग हो, ठीक है, चाहे वो डिस्क, डिस्ग्राफिया से उनके प्रॉब्लम हो, किसी तरह से भी प्रॉब्लम, चाहे वो, अ, प्र-, प्रतिभाशाली बच्चे हों, सबकी एक क्लास होती है। ठीक है, उसे बोलते हैं समावेशी। तो निर्धारित करने का सर्वाधिक महत्वपूर्ण का अभ्यास कार्य, आकलन, शिक्षण प्रक्रिया या पाठ्य पुस्तक। तो सबसे बेहतर इसमें जो है शिक्षण प्रक्रिया जो है हमारी क्या है, सबसे महत्वपूर्ण है। ठीक है, समावेशी कक्षा का स्वरूप निर्धारित करने के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्या है, शिक्षण प्रक्रिया है। ठीक है, याद रहेगा ना क्या हमारी शिक्षण प्रक्रिया है। ठीक, आइए चलते हैं नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन बताएंगे, क्वेश्चन नंबर 101 बताइए।
जो उच्च प्राथमिक स्तर पर बच्चों को मौखिक अभिव्यक्ति का जो सतत विकास, सतत आकलन करने में सर्वाधिक उचित तरीका कौन है? प्रश्न पूछ करके आप उनका विकास करेंगे, या फिर जो है प्रतिक्रिया व्यक्त करके, या परिचर्चा, परिचर्चा करा के भी आप उनका आक-, सतत आकलन कर सकते हैं। प्रश्न पूछ करके आप क्लास में किसी बच्चे को खड़े करके वहाँ से भी पूछ सकते हैं। उनकी प्रतिक्रिया व्यक्त करना भी एक क्या है जो है सतत डी पार्ट हमारा जो है उच्च प्राथमिक स्तर पर बच्चे के मौखिक अभिव्यक्ति का जो सतत आकलन जो है सर्वाधिक उचित तरीका है, तीनों है। ठीक है, तो आगे आइए चलते हैं। क्वेश्चन नंबर आप 101 बताइए, 102 बताइए। ठीक, 102 बताइए। 102 कह रहा कि भाषा आकलन, भाषा सीखने में सामाजिक अंतःक्रिया का महत्वपूर्ण स्थान है। इस कथन का संबंध किससे है? समाज के साथ इंटरेक्ट करके बच्चा सीखेगा, यह कौन बताया था? तो यह बताए थे हमारे कौन? वाई गोत्स्की साहब। कौन बताए थे? वाई गोत्स्की साहब। स्किनर द्वारा बताया गया था कि वह अनुकरण करके सीखेगा, क्या करके? अनु और पियाजे ने बताया था सबसे पहले बच्चा चिंतन करेगा, चिंतन करेगा, उसके बाद क्या करेगा? भाषा सीखेगा। ठीक है, क्या करेगा? भाषा सीखेगा। ये सारी चीज़ें आपको क्या होनी चाहिए? याद होनी चाहिए। ठीक, चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन आप बताएंगे, क्वेश्चन नंबर 103। तो 103 का बताइए क्या कह रहा है। 103 कह रहा है कि उच्च प्राथमिक स्तर पर समझकर पढ़ने के संदर्भ में सर्वाधिक महत्वपूर्ण का तीव्र गति से पढ़ना, बिल्कुल गलत बात है। किसी चीज़ को तीव्र गति से पढ़ना नॉट ए फेरेबल। ठीक है, आगे बताइए क्वेश्चन नंबर इसी का जो बी पार्ट, बी पार्ट बोल बोल कर शुद्ध शुद्ध उच्चारण के साथ पढ़ना, हाँ सही है, लेकिन उतना सटीक नहीं है, सबसे महत्वपूर्ण हमसे पूछा है। ठीक है, लिखित सामग्री में शब्दों की पहचान करना सही है, बट हमसे सबसे महत्व किसी लिखित सामग्री को निहितार्थ समझना सबसे महत्वपूर्ण है। किसी चीज़ को समझ समझ कर उसका जो है निहितार्थ निकाल के पढ़ना जो है सबसे सटीक होता है। ठीक है, जो हमारे जो समझ कर पढ़ने, यहाँ लिखा ना समझ कर पढ़ने के संदर्भ में सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। ठीक है, तो हमारा क्या जाएगा, डी पार्ट राइट आ जाएगा। अब आप बताएंगे क्वेश्चन नंबर 104, 104 बताइए यहाँ पे जो व्याकरण की, व्याकरण की समझ को संदर्भ परक प्रश्नों के माध्यम से आंकना क्या कहलाता है। व्याकरण की जो समझ को संदर्भ परक संबंध परक प्रश्नों के माध्यम से आंकना आंशिक रूप से उचित कहलाता है या जो पूर्ण रूप से उचित कहलाता है, क्या कहलाता है, पूर्ण रूप से उचित कहलाता है। तो ए पार्ट हमारा क्या जाएगा, सबसे राइट आंसर आ जाएगा। ठीक है, 15 हमारे पेडागॉजी के थे, आप अभी बताएंगे पेडागॉजी में आपके कितने सही हुए। ठीक है, मैंने आज ये 15वीं पेडागॉजी उच्च प्राथमिक स्तर पर बच्चों की जो Hindi भाषा की क्षमता के आकलन में कार्यपरक पक्ष पर बल देने का आशय क्या है, मतलब कार्यपरक भाषा प्रयोग पर बल देना, भाषा के कार्यों को बढ़ावा देना, भाषा प्रयोग का पक्ष बताना, भाषा के कार्यों की सूची बनाना। बताइए 115 का, तो सॉरी 105 का, तो 105 का ए पार्ट हमारा भाषा प्रयोग पर सबसे ज़्यादा बल देना चाहिए उच्च प्राथमिक स्तर पर बच्चों को Hindi भाषा की क्षमता के आकलन के लिए, ठीक है। तो मेरे ख्याल से आप जो है इस 15 पेडोगॉजी वाले में 15 आपके सही हुए होंगे। आज बहुत टफ पेडोगॉजी नहीं थी Hindi की, जो है बहुत ही बेटर होगी, ठीक है। तो आप ज़रूर कमेंट में बताइएगा। अब हम लोग गद्यांश के और जो कविता की पंक्ति दी रही थी उसको करते हैं, ठीक है। उससे भी 15 क्वेश्चन, उसमें तो एक भी गलती नहीं होनी चाहिए किसी से जो है, ठीक है। चलिए ये पहला जो है 106 से 111 तक जो हमारी एक पंक्ति दी हुई उसको पढ़ के हमें क्या करना, उत्तर देना है, ठीक है। कह रहा कि चमकीली है सुबह आज की आसमान में, चमकीली है सुबह आज की आसमान में, ठीक है। जो सुबह है आज का आसमान में पूरी तरह से क्या है, चमकीला है, ठीक है। निश्चय कल सुबह और चमकीली होगी, मतलब निश्चित है कि कल की जो सुबह होगी वो और क्या होगी, सुंदर होगी, चमकीली होगी। बेचैनी की बाहों में कल फूल खिलेंगे, ठीक है, क्या फूल, कल फूल खिलेंगे, ठीक है। घुटन घमकती सांसों की आवाज़ सुनेगी, ठीक है। घुटन घमकती जो सांसों की वो आवाज़ क्या करेगी, सुनेगी। कुंठाओं कुंठाओं की टहनी छिन्न भिन्न होगी, फिर आशा अपने हाथों में अब कुसुम चुनेगी। जो एक आशा की किरण है वो अपने हाथों में क्या है, कुसुम मतलब फूल चुनेगी, ठीक है। चटकीली है आज चहकती हुई चांदनी, कल चंदा की किरण और चटकीली होगी, खुल जाएंगे, ठीक है। अब सबके दिल के दरवाजे आंखें अपनी आंखों को पहचान सकेंगी, ठीक है। चलिए आइए आंसर देते हैं, ठीक है। पहला क्वेश्चन, काव्यांश में चमकीली सुबह का आशय क्या होता है? चमकीली सुबह का आशय का मतलब क्या है, क्या मतलब कभी क्या कहना चाहिए, अंधकार समाप्ति के बाद आशा भरी सुबह, सूर्य की किरण से चमकीली सुबह, सफेद कोहरे से चमकती सुबह, प्रातः काल का समय। बताइए तो ये क्या करना चाहता है, मतलब एक अंधकार है, ठीक है, अंधकार से जो समाप्ति, अंधकार समाप्ति के बाद जो है आशा भरी क्या होगी, सुबह होगी, ठीक है। काव्य में ये कहा गया है, ठीक है। नेक्स्ट बताएंगे 107, कवि को विश्वास है कि सुबह का समय जो है सदा क्या होता है, सुहावना होता है। कल की सुबह आज से क्या होगी, अच्छी होगी, बिल्कुल कहा है कि नहीं, कल की सुबह क्या होगी, आज से अच्छी होगी। तो हमारा क्या जाएगा, बी पार्ट हमारा इसका राइट आंसर हो जाएगा। सुबह का सूर्य कष्ट दूर करता है, ये भी बात नहीं कही काव्यांश में, ये भी नहीं कहेगी ना ही ये, लेकिन ये कही गई कि जो आज की सुबह है इससे अच्छी कहें क्या होगी, कल की सुबह होगी, ठीक है। काव्य में पूर्ण रूप से इस बात का वर्णन किया गया है। कुंठाओं की टहनी छिन्न भिन्न होगी, ठीक है। कुंठाओं मतलब कुंठा से जो ग्रसित हैं, दुख की अनुभूति खत्म होगी, ठीक है, दुख की अनुभूति खत्म होगी या पुरानी डाली टूट जाएगी, ये तो कोई ऑप्शन नहीं है, ठीक है, ये तो गलत बात है, ठीक है। निराशा क्या हो जाएगी, निराशा दूर होगी, क्या होगी, हमारी जो कुंठा है, जो निराशा है, कुंठा की टहनी छिन्न भिन्न होने का आशय मतलब होता है निराशा क्या होगी, दूर होगी। अब आप या जो जो हमें एक निराशा छाई थी, कुंठा छाई थी, वो क्या होगी, छिन्न भिन्न टूट जाएगी, ठीक है, दूर हो जाएगी, ठीक। आगे बताइए 110, चांदनी, चांदनी का विशेषण क्या होता है, चांदनी, चांदनी, ठीक है, चांदनी का विशेषण क्या होता है? तो इसका क्या होता है? चटकीला। चांदनी का क्या होगा? चटकीला क्या होता है? चटकीली या चटकीली जो है क्या होगा इसका विशेषण होगा। चांदनी के लिए सबसे प्रयुक्त विशेषण इसमें जो यूज किया गया वो चटकीला यूज किया गया, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन 110 बताएंगे। दर दिल के दरवाजे खुल जाएंगे। दिल के दरवाजे खुलने का मतलब क्या है बताइए? आपस में बातें करेंगे, बिल्कुल गलत बात है, ठीक है। दिलों में सबके प्रति क्या मित्रता रहेगी, ठीक है, तो ये सबसे सटीक आंसर है। दिलों में दिल के दरवाजे खुल गए मतलब सभी लोगों के लिए मेरे दिल के दरवाजे खुल गए, सब दिलों में सबके प्रति क्या मित्रता रहेगी, कोई बात छिपी नहीं रहेगी, गलत बात है। हृदय से हृदय मिलेंगे, ये भी गलत बात है, ठीक है। 111 का बताइए, कुसुम का पर्यायवाची, कुसुम, कुसुम किसका पर्यायवाची होता है? तो कुसुम जो है फूल का पर्यायवाची होता है, पुष्प का, ठीक है। फूल, पुष्प, पुष्प, इसका पुष्प और क्या होता है बताइए? प्रसून भी होता है, प्रसून भी होता है, ठीक है। कुसुम, फूल, पुष्प, प्रसून, सुमन भी होता है, ठीक है, सुमन भी होता है, सुमन भी होता है, लेकिन इसमें कौन सा नहीं होता है? प्रसून, कमल, एक कमल जो है, कमल एक अलग पर्यायवाची है, ठीक है। कमल तो फूल है लेकिन इसका पर्यायवाची अलग होता है। जलज, पुंडरीक, ये सब हमारे क्या कमल के पर्यायवाची होते हैं, ठीक है। तो हमारा कौन सा नहीं पूछा है तो हमारा ए पार्ट क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, ठीक है। देखिए ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कुछ ग्रामर के पर्यायवाची से भी क्वेश्चन रहेंगे तो गद्यांश से ही रहेंगे, ठीक है। कविता और तो हमारी यहाँ पे फिनिश होती है। अब आगे हम लोग एक गद्यांश दिया गया उसको पढ़ के क्या करना, आंसर देना, ठीक है। चलिए पढ़ते हैं और आंसर देंगे हम लोग। पर्यावरण के प्रति गहरी संवेदनशीलता प्राचीन काल से ही मिलती है, मतलब पर्यावरण के बारे में बताया गया है कि हमें कितना संवेदनशील जो है बहुत लोग पुराने समय से ही, जैसे हमारा चिपको आंदोलन हुआ था, तो ये सब पुरानी परंपराएं हैं, पहले से ही लोग कितने संवेदनशील रहे हैं पर्यावरण के प्रति, ठीक है। अथर्ववेद में लिखा गया है जो हमारा जो चार वेद हमें हैं जो है साम, ऋजुवेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। अथर्ववेद में लिखा गया है कि भूमि माता है, जो हमारी पृथ्वी क्या है, भूमि जो हमारी माता है, हम पृथ्वी की क्या है, संतान है, ठीक है। एक स्थान पर यह भी लिखा गया है कि हे पवित्र करने वाली भूमि, हम कोई ऐसा काम ना करें जिससे तेरे हृदय को क्या हो, आघात पहुंचे। मतलब आघात का मतलब चोट पहुंचे। हृदय को आघात पहुंचाने का यह अर्थ है कि पृथ्वी के पारिस्थितिकी तंत्र के साथ क्रूर छेड़छाड़। आप लोग देख रहे हैं आज कितनी छेड़छाड़ की जा रही है, जो वनस्पतियां उन्हें काटा जा रहा है, जंगल काटे जा रहे हैं, तो उसी बारे में बताया गया पारिस्थितिकी तंत्र से हम क्या करेंगे, क्रूर छेड़छाड़ नहीं करेंगे। हमें प्राकृतिक संसाधनों के अप्राकृतिक और असीमित दोहन से बचना होगा, मतलब जो अप्राकृतिक उन्हें करना और उनकी असीमित दोहन से बचना होगा। आज आवश्यकता, आज आवश्यकता इस बात की है कि विश्व के तमाम राष्ट्र जलवायु परिवर्तन में गंभीर खतरे को लेकर के आपसी मतभेद भुला दें और अपनी अपनी जिम्मेदारी, अपनी अपनी जिम्मेदारी निभाएं, ताकि समय रहते सर्वनाश से क्या किया जाए, उबरा जा सके, ठीक है। विश्व विनाश से निपटने के लिए सामूहिक एवं व्यक्तिगत प्रयासों की जरूरत, मतलब समूह के रूप में भी प्रयास करना और हमें व्यक्तिगत मतलब इंडिविजुअल भी प्रयास करना है, ठीक है। इस दिशा में आंदोलन हो रहे अरण्य रोदन के बदले अरण्य संरक्षण की बात की जाए, अरण्य रोदन के बदले क्या किया जाए, अरण्य संरक्षण की बात की जाए, ठीक है। सचमुच हमें आत्मरक्षा के लिए पृथ्वी, पृथ्वी की रक्षा करनी करनी होगी और, और भूमि माता है और हम उसकी संतान है, इस कथन को चरितार्थ करना होगा, ठीक है। तो हम लोग पूरा कथन पढ़ चुके, अब हम लोगों को क्या करना, आंसर देना है, ठीक है। पहला क्वेश्चन हमारा इसमें क्या कर रहा है, एक सौ बाईस, सॉरी एक सौ बारह, हम पृथ्वी की संतान हैं, हमें इससे, हम से तात्पर्य क्या है, संसार के सभी लोग, हम सभी नागरिक, हम पृथ्वी का, संसार के सभी लोग, हम सभी नागरिक, एक खास देश के लोग, बिल्कुल गलत बात है, ठीक है। हम भारतवासी, हम भारतवासी हैं या पूरा संसार के लोग ही हम क्या हैं, हम सभी नागरिक या संसार के सभी लोग, बताइए। हम पृथ्वी की संतान, तो हम का तात्पर्य क्या है बताइए, 112 का। तो 112 का राइट आंसर आ जाएगा आपका ए पार्ट, मतलब संसार के सभी लोग जो है, हम का यहाँ अर्थ है जो कि संसार के सभी लोग जो है पृथ्वी की क्या है, संतान है। इस बात को आप लोग याद रखिएगा। चलिए देखिए कितना आसान क्वेश्चन है, ठीक है। 113, पर्यावरण का संधि विच्छेद क्या होगा, परि प्लस आवरण होगा, क्या होगा, परि प्लस आवरण, ठीक है, परि प्लस आवरण होगा संधि विच्छेद। परि प्लस आवरण किस पार्ट में दिया गया, सी पार्ट में। देखिए कितने आसान आसान क्वेश्चन पूछे। सी पार्ट हमारा क्या होगा, परि का मतलब क्या होता है, चारों ओर, ठीक है, आवरण का मतलब क्या होता है, ढका हुआ, ठीक है। आइए चलते हैं नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 114 बताइए। ऐसे अगर मिल गया इतना आसान जितना मैं प्रैक्टिस सेट करा रहा हूँ, उसमें से अगर कोई फंस गया तो आप तो एक मिनट में कर ले जाएंगे, ठीक है। इसलिए प्रैक्टिस सेट Hindi का किया करिए, थोड़ा समय तो लगता है बताने में जो है। तो अब चाहे वीडियो बड़ा होगा लेकिन मैं पूरा डिटेल के साथ बताऊंगा, क्योंकि एक कमेंट आया था कि सर आप पूरा डिटेल से बताया करिए, समय लगेगा, वीडियो लंबा होगा, कोई बात नहीं है, ठीक है। तो आज से पूरा डिटेल से बताया जाएगा। हम प्राकृतिक के हृदय को आघात पहुंचाते हैं यदि हम पारिस्थितिकी से छेड़छाड़ करते हैं, पृथ्वी की खुदाई करते हैं, संसाधनों का दोहन करते हैं, पृथ्वी में, पृथ्वी से बुरा व्यवहार करते हैं। तो इसमें कौन सा सबसे, सबसे बेहतरीन आंसर होगा बताइए 114 का। तो सबसे जब पारिस्थितिकी तंत्र से हम क्या करते हैं, छेड़छाड़ करते हैं, तो हम क्या करते हैं, प्राकृतिक के हृदय को क्या करते हैं, आघात पहुंचाते हैं, मतलब चोट पहुंचाते हैं। मतलब जब हम पारिस्थितिकी वनों की कटाई करते हैं, ठीक है, तो ये सब क्या है, ये पारिस्थितिकी तंत्र से हम क्या कर रहे हैं, छेड़छाड़ ही तो कर रहे हैं। इन्हें हमें क्या करना है, छेड़छाड़ ना करके इन्हें क्या करना है, बचाना है, ठीक है, संरक्षण करना। चलिए 115 बताइए, सर्वनाश से उबरा जा सके, उबरा का अर्थ क्या होता है, उबरने का मतलब निपटा जा सके, बचा जा सके, तैरा जा सके या हटा जा सके। तैरा जा सके, हटा जा सके, तो दो ऑप्शन मैंने हटा दिया, फिफ्टी फिफ्टी कर लीजिए 115 का। तो बी पार्ट क्या, बचा, उबरना का मतलब बचा जा सके, ठीक है, सर्वनाश से क्या किया जा सके, बचा जा सके, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बताइए, गद्यांश के चरितार्थ करना का उल्लेख, इसका अर्थ क्या होता है, मतलब चरिचित्रण करना, बहस करना, अपनाना, सिद्ध करना।
116 का बताइए कौन सा राइट हो जाएगा। तो एक चरितार्थ का मतलब होता है सिद्ध करना, ठीक है, क्या होता है चरितार्थ का अर्थ क्या होता है, सिद्ध करना, ठीक। चलिए 117 बता दीजिए, विश्व के सभी देशों की अपेक्षा की गई है कि वे पर्यावरण की रक्षा करें, अपने उत्तरदायित्व ईमानदारी से निभाएं, व्यक्तिगत प्रयास करें, मिलजुल कर प्रयास करें। बताइए 117 का, तो क्या करें, अपने उत्तरदायित्व को अच्छे से निभाएं ताकि पारिस्थितिकी तंत्र को जो है बचाया जा सके, ठीक है, उनका संरक्षण किया जा सके, ठीक है। चलिए 118 बताइए, अरण्य, अरण्य रक्षण का अर्थ क्या होता है, वनों की रक्षा। अरण्य किसका पर्यायवाची है, तो अरण्य जो होता है वो जंगल का क्या होता है, पर्यायवाची होता है, ठीक है, जंगल का, ठीक है, जंगल, वन, वन, विपिन, कानन, ये सब किसके पर्यायवाची हैं, तो वन के पर्यायवाची हैं, ठीक है। तो अरण्य रक्षण का अर्थ क्या होता है 118 का, तो अरण्य का मतलब वनों की रक्षा, वनों की रक्षा, अरण्य संरक्षण का अर्थ होगा वनों की रक्षा। नेक्स्ट बताइए क्वेश्चन नंबर 119, इसका ए पार्ट 119 का बताइए, जो संबंध माँ और उसकी संतान में है वही संबंध पृथ्वी और पृथ्वी निवासियों में है, माता और पुत्र में है, धरती और सभी देशों में, प्राकृतिक और पर्यावरण में है। तो 119 का क्या हो जाएगा, तो ए पार्ट पृथ्वी और पारिस्थितिक, जो पृथ्वी और पृथ्वी के निवासी हैं, जो संबंध एक माँ और एक संतान के बीच होता है वही संबंध जो पृथ्वी और पृथ्वी पर रहने वाले लोगों के बीच है, ठीक है। लेकिन फिर भी लोग क्या करते हैं, क्या करते हैं, पारिस्थितिकी तंत्र के साथ छेड़छाड़ करते हैं, ठीक है, ये गलत बात है, ठीक। चलिए 120 बताइए, क्रूर शब्द है, क्रूर, क्रूर शब्द कैसा है, क्रूर शब्द क्या है, सर्वनाम है, तो सर्वनाम तो बिल्कुल नहीं है, ठीक है। संज्ञा है तो संज्ञा भी नहीं है, क्या है, क्रिया है। अब वो जैसे वह व्यक्ति क्या है, वह व्यक्ति क्रूर है, क्रूर का मतलब निर्दयी है, ठीक है, क्या क्रूर है, तो ये क्या आ रहा है, एक विशेषण है, तो क्या बन रहा है, विशेषण है। तो क्रूर शब्द क्या है, एक विशेषण है, ठीक। तो वीडियो आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को क्या करेंगे, शेयर करेंगे, चैनल को क्या करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, ठीक है। जिस तरह से आप लोग सपोर्ट और प्यार बनाए हुए इसी तरह से बनाए रख लीजिए, रखिएगा, ठीक। अगली वीडियो हमारी जो है शाम को आप लोगों को देखने की मिलेगी, जो किसकी, सीडीपी की, ठीक है, सीडीपी की 15वें नंबर की क्लास। तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ जाइएगा, ठीक है। तो वीडियो को शेयर कर दिया करिए प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक। और जिन लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करना तो हमारा प्लेलिस्ट बना हुआ सीटेट नाम से, वहाँ से सभी वीडियो पड़ी हुई है, लगभग 70 उत्तर वीडियो है, आप वहाँ से रिवीजन स्टार्ट कर दीजिए फटाफट जो है, ठीक। आज के लिए इतना ही, जय हिंद, जय भारत।